कि अधियुद्स के लिए उन लोगों के लिए जो लोग बिजनस टार्ट कर चुके हैं या फिर करने वाले या फिर करने के सोच रहे हैं बम बाजा हैं अब ब्लू पांच ऐसे लिए जिसके वेजैसे डिये आपको वेबवाइओट नहीं बनानी चाहिए हम नहीं बननी चाहिए अगर आपको लगए तो आपकी बेंग ενग नमबर ऐंग हो सकती है गूगल की search list में आ रहे हो कोई भी कुछ भी search कर रहा तो आपकी website display हो रही है so definitely आपका एक brand भी बनता चला जाएगा धीरे-धीरे customer आपके साथ में interact होंगे आपकी testimonials increase होंगी so definitely आप एक as a brand setup हो सकते हो and आप अपने competitor से unique दीख पाऊगे number three reason है leads अगर आपकी website होगी तो आपको leads आ सकती है free में जी हाँ आपको free में leads मिल सकती है अगर आपकी website है और google पे दिख रही ही है तो number four reason है organic traffic अगर आपकी website SEO optimized है so definitely आपको बहुत ज़्यादा और अच्छा खासा traffic मिल सकता अगर आप अगर कोई भी visitor कुछ भी आपकी website से related कोई भी keyword डाल रहा है so definitely अगर आपकी website उपर दिख रही है so आपके business को boost मिलेगा and आप उनका revenue multiply होता चला जाएगा so number five reason है time saving and customer service so अगर आपकी website है so आपका time बहुत ज़्यादा बचने वाला है like काफी बार क्या होता है customer office में visit करता है काफी ज्यादा मतलब कहीं बार हमारा meeting time होता है काफी बार क्या होता है कि किसी को हमारे office visit करना होता है बट उसे हम उसे location ही मिल रोती तो वह हमसे बार-बार call करके disturb करता है कि वह question कहां पर exactly कहां पर आऊं मैं so काफी सारी ऐसी problem होती है जिससे customer की काफी ज़्यादा queries रहेते हम resolve नहीं कर पाते तो अगर आपकी website है तो आप वहां से customer को one-on-one online meeting का भी मोगा दे सकते हो तो online meeting में भी आपको पता है limited time रहेगा 30 minutes 60 minutes 15 minutes it is up to you आप कितना time देना चाहोगे तो वहां पर limited time में आप बहुत ज्यादा अच्छी खासी deals close कर सकते हो number two reason है आपके अगर website है तो आप customer की query तोरण solve कर सकते हो and कुछ FAQs वहां पर डाल सकते हो जो भी आपको लगता है कि कश्मर कुछ भी question पूछ सकता है तो आप वहां पर कुछ FAQs डाल सकते हो जिससे कश्मर की queries automatically solve हो जाए अगर फिर भी कोई doubt हो तो आपका telephone number होगा वहां पर आपकी email address होगा वहां पर आपकी website responsive website होगी and वहां पर कुछ query forms होंगे तो definitely वह आपके साथ में directly interact करेगा अगर कोई भी query होगी वहां पर अपना message लिखेगा कि मेरे को यह यह चीज़े पूछ नहीं है वह आपसे पूछेगा and definitely उसकी problem भी resolve होगे and वह आपका customer बन जाएगा and वह आप भी से buy करेगा और definitely अगर उसको services अच्छे लेगे तो वह reference भी देएगा so now tell me आपको क्या लगता है website में जरूरी है या नहीं है अगर आपको लगता है कि भी बहुत जरूरी है अगर आपको लगता है कि आपके business को boost मिल सकता है so definitely you are right if you think it is not important so maybe you are also right क्योंकि ultimately business आपको business करना and revenue आपको पता है कि आप कितना जर्नेट करना चाहते हो so it is up to you so अगर आपको अच्छा लागा तो इसे like करें comment करें and share करें अपने सभी दोस्तों के साथ जो लोग business कर रहे हैं या फिर business start करने के सोच रहे हैं या entrepreneurial journey में अभी अभी enter कर रहे हैं so that उनकी भी help हो सके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए take care stay blessed stay healthy